आज मैं आपके सामने वह सीक्रेट इन्फॉर्मेशन शेयर करने जा रहा हूँ जिसके बारे में आपको ज़रूर जानना चाहिए। हाल ही में पिछले महीने ONPASSIVE का यूट्यूब कॉन्टेस्ट रखा गया था और उस कॉन्टेस्ट में कमेंट के आधार पर विजेता का नाम घोषित करना था, जिसमें विजेता का नाम चयन करने के लिए बाहर से कुछ लोग बुलाए गए थे जो लोग ONPASSIVE से जुड़े हुए नहीं थे, और उन्हीं लोगों के द्वारा विजेता का नाम घोषित किया गया था। और विजेता का नाम घोषित होने के बाद कई यूजर नाराज भी हो गए थे और उन्होंने सवाल उठाया था कि जीतने वालों ने उस वीडियो में क्या कमेंट किया, क्योंकि वीडियो में कमेंट करने के लिए कुछ नियम बनाए गए थे और इसलिए कुछ लोग जानना चाहते थे कि कमेंट करने के बाद उस कमेंट में अपना नाम और O E S I D लिखना था। लेकिन इतने सारे कमेंट के बीच मैनुअल तरीके से यह पता लगाना थोड़ा मुश्किल है कि उन विजेताओं ने उस कमेंट में क्या लिखा था, क्योंकि उसमें करीब नब्बे हज़ार से ऊपर कमेंट किए गए थे और नब्बे हज़ार कमेंट में से मैनुअल तरीके से तीन कमेंट को छांटना काफ़ी मुश्किल काम है। लेकिन आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि यूट्यूब कॉन्टेस्ट में कमेंट के आधार पर विजेता का नाम किस तरह से घोषित किया जाता है। तो सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि यही वह वीडियो है जिसमें किए गए कमेंट में से विजेता का नाम घोषित करना था और इस वीडियो में 1.3 मिलियन व्यू आया है और यह व्यू दो हफ्ते के अंदर आया है और इसमें नब्बे हज़ार से ऊपर कमेंट किए गए हैं। तो आप समझ सकते हैं कि नब्बे हज़ार कमेंट में से मैनुअल तरीके से उन विजेताओं के कमेंट को ढूंढना कितना मुश्किल काम है। अब मैं आपको वह राज बताने जा रहा हूं जिसके द्वारा YouTube video में किए गए कमेंट के आधार पर विजेता का नाम घोषित किया जाता है। तो इसके लिए हमें गूगल में सर्च करना है YouTube random comment picker. YouTube random comment picker को गूगल में सर्च करते ही आपके सामने सर्च लिस्ट में कई सारे वेबसाइट का नाम आ जाएगा। लेकिन मैंने जो रिसर्च किया है उस रिसर्च के बाद मुझे दूसरे नंबर का वेबसाइट पिक विनर डॉट को बेस्ट लगा। तो हम दूसरे नंबर की वेबसाइट पर क्लिक कर देते हैं। क्लिक करते ही आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस नजर आएगा। यहाँ से मैं अपने वीडियो को थोड़ा छोटा कर देता हूँ। अब आपको इस वेबसाइट में यहाँ पर उस YouTube video का लिंक पेस्ट करना है जिस वीडियो पर आपने लोगों से कमेंट करवाया है। तो इसके लिए हम एक वीडियो का चयन कर लेते हैं और यहाँ पर मैं पहले वाले वीडियो का लिंक कॉपी कर लेता हूँ। इसके लिए हमें यहाँ शेयर वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपके साथ इस तरह का पॉपअप ओपन हो जाएगा। उसमें से हमें कॉपी वाले बटन पर क्लिक करना है। कॉपी वाले बटन पर क्लिक करते ही इस वीडियो का लिंक कॉपी हो जाएगा। अब हमें उस वेबसाइट पर जाना है और यहाँ पर उस लिंक को पेस्ट कर देना है। पेस्ट करने के बाद हमें इस बटन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही हम इस बटन पर क्लिक करेंगे हमारे सामने एक पॉपअप ओपन होगा जिसमें से कुछ ऑप्शन नज़र आएगा। इस ऑप्शन में यदि आप डुप्लीकेट कमेंट को अलाउ करना चाहते हैं तो आपको ऐसे ही छोड़ देना है। यदि आप डुप्लीकेट कमेंट को नहीं लेना चाहते हैं तो आप इसे ऑन ऑफ कर सकते हैं। और यहाँ पर भी आपको कुछ ऑप्शन मिलेगा कीवर्ड फिल्टर का कि उस कमेंट में आपने क्या लिखने का नियम बनाया था। तो जब आप कीवर्ड फिल्टर पर सेलेक्ट करेंगे तो यहाँ पर वह वर्ड लिखने का ऑप्शन मिलेगा जिसे आपने उस कमेंट में लिखने का नियम बनाया था। और यदि आपने ऐसा कुछ नियम उस कमेंट में लिखने का नहीं बनाया था तो आपको बस ऊपर वाले ही ऑप्शन पर रहने देना है। तो इस ऑप्शन में जो डिफ़ॉल्ट सेटिंग है उसी के आधार पर मैं आगे बढ़ता हूँ और यहाँ कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक कर दूंगा। तो जैसे ही हम इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे हमारे सामने इस तरह से कमेंट लोडिंग होगा। जितना कमेंट उस वीडियो में किया गया है वह टोटल कमेंट यहाँ पर दिखाई देगा। और इसीलिए मैंने कम कमेंट वाले वीडियो का लिंक यहाँ पर पेस्ट किया था कि इसे लोडिंग होने में ज़्यादा समय न लगे। अब हमें बस इस पिक ए विनर वाले बटन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही हम इस बटन पर क्लिक करेंगे हमारे सामने विजेता का नाम पॉपअप नोटिफिकेशन में आ जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं उस वीडियो में कमेंट किए गए विजेता का नाम आ गया है। यदि हमें दूसरा विजेता चुनना है तो यहाँ से हम इसे कट कर देंगे और फिर से पिक ए विनर वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो ये दूसरा विजेता का नाम आ जाएगा। तो इस तरह से YouTube video में कमेंट के आधार पर विनर का चयन किया जाता है। इतना सब कुछ जानने के बाद मुझे ऐसा लग रहा है कि मैं भी अपने YouTube channel पर एक कॉन्टेस्ट रखूं और उसमें विजेता को मैं एक वेबसाइट बनाकर दे दूं। वहीं इसके बारे में आपकी क्या राय है, अपना विचार कमेंट में ज़रूर लिखिए। यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं और इस तरह का वीडियो देखना पसंद करते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ। जय हिंद।